दोस्तों आज के वीडियो में मैं कंपेयर करने वाला हूं दो प्रीमियम ब्रांड्स की tv को जो इस साल बहुत ही ज़्यादा अच्छी चल रही है और काफ़ी लोगों को कन्फ्यूजन है कि कौन सी tv लेना चाहिए। तो जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं LG के UN7300 compare करेंगे सोनी के 7500H के साथ और बताएंगे आपको कौन सी tv आपके लिए बढ़िया होने वाली है, कौन सी tv आपको लेने चाहिए। और साथ ही साथ एक लाइव डेमो भी करेंगे जहां पे हम दोनों tv को साइड बाय साइड कंपेयर करके पिक्चर क्वालिटी के मामले में बताएंगे कौन सी tv बढ़िया परफॉर्म कर रही है। तो वीडियो होने वाला बहुत ही कमाल और धमाल, तो वीडियो को स्टार्ट टू एंड जरूर देखना। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर हमारे चैनल पर आप पहली बार विजिट किया हो तो सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए, घंटी बजाइए, डरना। शुरुआत करते हैं वीडियो की। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश, आप देख रहे हैं happy guide. So let's get started. तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको कहना चाहूंगा कि ये जो दोनों tv की मैं बात करने वाला हूं इस वीडियो में, दोनों ही tv को मैंने पर्सनली टेस्ट किया है और इसी के बाद ही मैं ये वीडियो बना रहा हूं। और यहाँ पे एक चीज़ मैं कहना चाहूँगा कि ये जो दोनों tv की जो बाइंग लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और अब यहाँ पे आगे बढ़ते हैं और शुरुआत करते हैं कंपैरिजन को। तो यहाँ पे मैं एक तरफ रख लेता हूँ LG की tv को और दूसरी तरफ रख लेते हैं सोनी की tv को। और यहाँ पे सबसे पहले हम लोग कंपेयर करेंगे दोनों ही tv के डिस्प्ले एंड पैनल के बारे में। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं LG के UN7300 के डिस्प्ले एंड पैनल के बारे में। तो ये tv आती है 4K resolution के साथ, IPS panel दिया गया है और व्यू एंगल्स बहुत ही बढ़िया है इस tv के। पर्सनली टेस्ट करने के बाद मुझे बहुत ही अच्छा लगा, इसके व्यू एंगल्स बहुत ही बढ़िया लगे। साथ ही साथ यहाँ पे आपको active HDR, HDR10, HDR10 Pro, HLG Pro का सपोर्ट दिया गया है। डायरेक्ट LED बैकलाइटिंग सोर्स के साथ आने वाली ये tv है। 50 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने मिल जाएगा आपको इस tv में। बात करें यहाँ पे सोनी की tv के बारे में, तो सोनी की tv आती है VA panel के साथ। VA panel अच्छे कॉन्ट्रास्ट रेशियो तो देते हैं, लेकिन जो व्यू एंगल्स है बहुत ही बेकार है यहाँ पे इस tv के। जब मैंने पर्सनली टेस्ट किया तो मुझे व्यू एंगल्स बहुत ही गंदे लगे इस tv के। इसी के साथ ही साथ डायरेक्ट LED और एज LED बैकलाइटिंग सोर्स के साथ आने वाली tv है। वेरिएंट वाइज वो आप स्क्रीन पे देख सकते हो कौन से वेरिएंट में कौन सा बैकलाइटिंग दिया गया है। साथ ही साथ यहाँ पे फ्रेम डिमिंग का भी फीचर देखने मिल जाएगा। यहाँ पे आपको HDR10 Pro का भी सपोर्ट दिया गया है इसी tv में। और यहाँ पे जो स्टैंडर्ड रिफ्रेश रेट है 50 हर्ट्ज का दिया गया है। और अब यहाँ पे मैं आपको एक डेमो दिखाता हूँ जहाँ पे आप लोग खुद देख सकते हो कि यहाँ पे एक तरफ रखी गई है सोनी की tv और एक तरफ रखी गई है LG की tv, और यहाँ पे आपको व्यू एंगल्स कितना फर्क आ रहा है आप खुद ही देख लीजिए। आपको एक अंदाजा आ जाएगा कि इस tv के व्यू एंगल्स उतने अच्छे नहीं है। तो यहाँ पे एक सबसे मेन माइनस पॉइंट निकल के आता है सोनी की tv में कि अगर आप सामने सिर्फ tv बैठ के नहीं देखने वाले तो आपके लिए tv लेने का कोई भी मतलब नहीं निकलता। अगर आप साइड साइड में बैठ के देखने वाले लोग हैं तो फिर यहाँ पे आपको बहुत ही गंदा व्यू एक्सपीरियंस करना पड़ेगा इस tv में। और दूसरी तरफ बात करें एलजी की tv में, तो ये tv आती है आईपीएस पैनल के साथ, तो यहाँ पे व्यू एंगल तो बहुत ही बढ़िया है। साथ ही साथ जो पिक्चर क्वालिटी है यहाँ पे बहुत ही जबरदस्त लगी, आप खुद ही देख सकते हो। और बात कर ले यहाँ पे डिस्प्ले से रिलेटेड कुछ और चीजों के बारे में, तो यहाँ पे आपको एलजी की tv में 4K upscaling की टेक्नोलॉजी भी दी गई है, जहाँ पे अगर कोई भी इमेज या फिर कोई भी वीडियो है जो लो रेजोल्यूशन का है लेकिन अब 4K में अपस्केल होकर बहुत ही बढ़िया तरह से इस tv में आपको देखने मिलने वाला है। साथ ही साथ यहाँ पे नॉइस रिडक्शन और डायनामिक कलर जैसी टेक्नोलॉजी यूज की गई है, जहाँ पे कलर आपको काफी रिच और वाइब्रेंट देखने को मिलने वाले हैं। और यहाँ पे एक और खास बात होगी इस साल के tv में, जहाँ पे आपको फिल्म मेकर मोड दिया गया है, जिसका मतलब होता है कि जो भी डायरेक्टर जैसे फिल्म शूट कर रहा है तो उस समय कौन सा एस्पेक्ट रेशियो यूज किया गया है, कौन सी सेटिंग्स यूज की गई, रिफ्रेश रेट क्या है, उस तरह का आपको व्यू एक्सपीरियंस इस मोड में आपको देखने मिल जाएगा। और साथ ही साथ यहाँ पे ट्रू कलर एक्यूरेसी का भी सपोर्ट इस tv में दिया गया है। और एक और खास बात यहाँ पे होगी एलजी की tv के बारे में, जहाँ पे आपको HGIG profile का सपोर्ट दिया गया है। और साथ ही साथ यहाँ पे जो इनपुट लैग है गेमिंग के टाइम में जो होगा वो बहुत ही कम देखने मिलेगा। तो यहाँ पे आपको गेमिंग का ओवरऑल जो एक्सपीरियंस है बहुत ही बढ़िया देखने मिलने वाला है। और साथ ही साथ जैसे मैंने कहा कि HGIG का प्रोफाइल का भी सपोर्ट है, तो जो ग्राफिक्स होंगे आपको बहुत ही तगड़े देखने मिलने वाले हैं। तो, तो गेमिंग के मामले में भी ये tv बहुत ही बढ़िया परफॉर्म करने वाली है। और दूसरी तरफ बात करें सोनी की tv के बारे में, तो यहाँ पे 4K processor X1 का पिक्चर इंजन यूज किया जा रहा है सोनी की तरफ से। साथ ही साथ यहाँ पे क्लैरिटी इन्हांसर के लिए यूज कर रहा है सोनी एक्स रियलिटी प्रो, जहां पे आपको बहुत ही बढ़िया क्लैरिटी देखने मिलने वाली है इस tv में। और साथ ही साथ यहाँ पे ट्राई ल्यूमिनस डिस्प्ले यूज कर रहा है, जहां पे कलर्स बहुत ही नेचुरल और रिच प्रोड्यूस करते हैं। और ये टेक्नोलॉजी प्रोप्राइटरी दिया गया है सोनी की तरफ से और ये उसका प्रोप्राइटरी टेक्नोलॉजी है। और साथ ही साथ यहाँ पे मोशन फ्लो XR 200 का सपोर्ट भी आपको इस tv में देखने मिल जाएगा, जहां पे समझ लो कोई भी आप एक्शन सीन देख रहे हो या फिर कोई गेम स्पोर्ट्स वगैरह देख रहे हो, तो उसमें जो भी ब्लरनेस होती है वो यहाँ पे आपको जरा भी देखने नहीं मिलेगी, क्योंकि यहाँ पे सोनी यूज कर रहा है मोशन फ्लो XR 200। यहाँ पे आप कंपैरिजन में आगे बढ़ते और बात करते हैं यहाँ पे ऑडियो क्वालिटी और ऑडियो टेक्नोलॉजी के बारे में, तो दोनों ही tv में आपको 20 वॉट का साउंड आउटपुट दिया गया है, लेकिन जो साउंड टेक्नोलॉजी है वो अलग-अलग है। तो जहां पे एलजी आपको दे रहा है DTS virtual X का सपोर्ट, दूसरी तरफ बात करें सोनी की tv के बारे में, तो सोनी की tv में आपको Dolby audio plus DTS HD का सपोर्ट दिया गया है। और अब यहाँ पे कंपैरिजन में आगे बढ़े और बात करें इन tv के दोनों ही tv के operating system के बारे में, तो एलजी की tv आती है वेब ओएस operating system के साथ, जो एलजी का प्रोप्राइटरी operating, operating system है। और दूसरी तरफ बात करें सोनी की tv में, तो सोनी की tv आती है एंड्रॉयड operating system के साथ और एलजी की tv में लगाया गया है क्वाड कोर प्रोसेसर। और बात कर ले यहाँ पे इंटरनल स्टोरेज और रैम के बारे में, तो एलजी की tv में 1.5 जीबी का रैम और 4 जीबी का इंटरनल स्टोरेज दिया गया है। आप लोग को शायद लग रहा होगा कि ये इंटरनल स्टोरेज और रैम काफ़ी कम है, लेकिन वेब ओएस operating system के हिसाब से परफेक्ट है, क्योंकि यहाँ पे जो ऐप्स होते हैं काफ़ी ऑप्टिमाइज्ड होते हैं, तो बहुत ही लाइट वेट होते हैं, तो इसके हिसाब से काफ़ी परफेक्ट है। दूसरी तरफ बात करें सोनी की tv के बारे में, तो सोनी की tv में आपको 16 जीबी का इंटरनल स्टोरेज दिया गया है, और ये tv एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ आती है, तो यहाँ पे गेम्स और ऐप्स बहुत ही दबा के धमाल से आप डाउनलोड करो, फुल एंजॉय करोगे। जो एक लिमिटेशन आ जाता है वेब ओएस में, जहाँ पे आपको लिमिटेड ऐप्स देखने मिलेंगे। अगर मैं इसको कंपेयर करूं एंड्रॉयड और वेब ओएस से, तो यहाँ पे एंड्रॉयड में आपको बहुत सारे गेम्स और ऐप्स देखने मिलेंगे, लेकिन वेब ओएस में एक थोड़ा सा लिमिटेशन आ जाता है। और अब यहाँ पे आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं दोनों tv के कनेक्टिविटी फीचर्स के बारे में। लेकिन उसके पहले मैं आप लोगों को एक चीज कहना चाहूंगा कि यहाँ पे दोनों ही tv में आती है वन ईयर की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी, जो कि बहुत ही लिमिटेड टाइम है, क्योंकि हम जब भी tv लेते हैं तो उसको तीन चार या पाँच साल तो चलाएंगे ही, और एक साल के बाद अगर tv खराब हो जाती है या फिर कुछ प्रॉब्लम आ जाएगी तो आपको बहुत ही महंगा कॉस्ट उठाना पड़ जाएगा। और इसी चीज का ध्यान में रखते हुए हमने कोलैबोरेट किया है GoWarranty के साथ, जो आपको एक्सटेंडेड ब्रांड वारंटी देती है। यहाँ पे जो GoWarranty के एक्सटेंडेड प्लान है बहुत ही बजट फ्रेंडली है, एक इंडियन कस्टमर का बहुत ही अच्छी तरह से ध्यान रखा गया है। यहाँ पे सिर्फ टेलीविजन ही नहीं, यहाँ पे जो भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स हो गए, जैसे air condition, washing machine, sound bar, जो भी इलेक्ट्रॉनिक्स के प्रोडक्ट्स है, हर चीज की एक्सटेंडेड वारंटी आपको मिल जाएगी GoWarranty के वेबसाइट पे। और सबसे अच्छी बात यहाँ पे मुझे लगी GoWarranty की कि यहाँ पे आपको ब्रांड खुद कह रहा है कि अगर पंद्रह दिन के अंदर रिपेयर नहीं हुआ जो भी आपका प्रोडक्ट है तो आपको डायरेक्टली वो रिप्लेस करके दिया जाएगा, जो शायद कोई भी ब्रांड नहीं करता। तो ये बहुत अच्छी बात है। तो यहाँ पे मेरा स्ट्रॉन्ग रिकमेंडेशन होगा कि अगर आप एक्सटेंडेड वारंटी ले रहे हो तो GoWarranty को जरूर चेकआउट कीजिए। डिस्क्रिप्शन में मैंने उसकी लिंक दे दी है, वहां से आप परचेस कर सकते हो। और अब यहाँ पे वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं दोनों ही tv के कनेक्टिविटी फीचर्स के बारे में। तो दोनों ही tv में कनेक्टिविटी फीचर्स सब कुछ सेम है, सारे ऑप्शन सेम है। जहाँ पे तीन एच डी एम आई पोर्ट और दो यूएसबी पोर्ट देखने मिल जाएंगे, ईथरनेट और बाकी जितने भी रिक्वायर्ड पोर्ट होते हैं एक tv में सब कुछ देखने मिल जाएगा। लेकिन जहां पे डिफरेंस निकल के आता है कि सोनी की tv में आपको देखने मिल जाएगा एक हेडफोन जैक, जो आपको एलजी की tv में देखने नहीं मिलेगा। दूसरा डिफरेंस होगा कि ब्लूटूथ का, कि ब्लूटूथ आपको फोर, 4.2 दिया गया है सोनी की tv में, लेकिन आपको एलजी की tv में 5.0 निकल के आता है। तो ये एक बहुत अच्छा पॉइंट होगा एलजी की tv में। और यहाँ पे एक और खास फीचर होगा HDMI connectivity port में, जहां पे आपको एलजी की tv में देख, देखने मिलेगा आपको ई आर पोर्ट। दूसरी तरफ बात करें यहाँ पे सोनी की tv में, तो वहां पे भी आपको ई आर सी पोर्ट मिलता है। तो पोर्ट को यहाँ पे अगर मैं कंपेयर करूँ तो यहाँ पे जो क्लैरिटी आपको मिलने वाली है अगर आप होम थिएटर वगैरह कनेक्ट करने वाले तो एलजी की tv की बेटर होगी, क्योंकि यहाँ पे आपको ई आर पोर्ट मिलता है जिसका फुल फॉर्म होता है इनहांस्ड ऑडियो रिटर्न चैनल। और बात कर ले यहाँ पे दोनों ही tv कंटेंट प्रोवाइडर के बारे में, तो सब कुछ यहाँ पे परफेक्टली चलने वाला है। जितने भी content major popular content provider इस tv में देखने मिल जाएंगे, जैसे Amazon Prime, Netflix, Hotstar, YouTube, जितने भी सब कुछ आपको परफेक्टली चलने वाले, तो कोई भी टेंशन लेने वाली बात नहीं है। और यहाँ पे आपको रिमोट में डेडिकेटेड कीज भी देखने मिल जाएंगी दोनों ही tv में। और साथ ही साथ दोनों ही tv में आपको वॉइस एनेबल्ड रिमोट आ जाता है। लेकिन जो वॉइस एनेबल्ड रिमोट का जो फीचर है उसमें जो अलग अलग ऑप्शन है, जहां पे एलजी आपको दे रहा है अमेजॉन एलेक्सा, Apple AirPlay 2, home kits और गूगल असिस्टेंट सभी का सपोर्ट। दूसरी तरफ बात करें सोनी की tv में, सोनी की tv में आपको गूगल असिस्टेंट और गूगल होम का ही सपोर्ट दिया गया है। तो ये डिफरेंस है दोनों ही tv के रिमोट और उसके फीचर्स और वॉइस एनेबल्ड फीचर के बारे में। और बात कर ले दोनों ही tv के स्मार्ट फीचर्स के बारे में, तो बात करें एलजी की tv में, तो यहाँ पे आपको होम डैशबोर्ड देखने मिल जाएगा, जहाँ पे जितने भी आपके घर में स्मार्ट डिवाइसेस है आप एक ही स्क्रीन के थ्रू कंट्रोल कर सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पे मल्टी व्यू का ऑप्शन दिया गया है, स्पोर्ट्स अलर्ट जैसे ऑप्शन देखने मिल जाएंगे, जैसे आपको कोई नोटिफिकेशन चाहिए, अगर आप स्पोर्ट्स वगैरह मिस ना करो तो ये आप इसमें सेट कर सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पे आपको क्लाउड वीडियो और फोटो का भी ऑप्शन मिल जाता है, जहाँ पे आप स्टोर कर सकते हो एलजी के क्लाउड पे। और यहाँ पे एक और खास फीचर होगा इस tv में कि आपको मैजिक रिमोट मिलता है। मैजिक रिमोट बहुत ही बढ़िया एक्सपीरियंस है, मतलब मैंने तो जब यूज़ करा तो मेरा एक्सपीरियंस बहुत ही बढ़िया रहा। और साथ ही साथ यहाँ पे आपको ब्लूटूथ सराउंड का भी ऑप्शन दिया गया है, जहाँ पे आप दो ब्लूटूथ डिवाइस एक साथ में कनेक्ट कर सकते हो। तो ये सारे फीचर्स के साथ आने वाली tv है। दूसरी तरफ बात करें यहाँ पे सोनी की tv में, तो सोनी की tv में उतने खास स्मार्ट फीचर्स आपको देखने नहीं मिलेंगे, वॉइस एनेबल्ड वगैरह तो सब मिल रहा है। साथ ही साथ यहाँ पे बिल्ट इन क्रोमकास्ट का फीचर दिया गया है। तो ये सारी बातें हैं स्मार्ट फीचर्स के बारे में दोनों ही टीवियों में। अब यहाँ पे बात करें दोनों ही tv के कौन-कौन से वेरिएंट्स और प्राइसिंग है, तो आप स्क्रीन पे देख सकते हो दोनों ही tv के वेरिएंट्स और प्राइसिंग। तो यहाँ पे एलजी आपको चार वेरिएंट्स देता है और दूसरी तरफ बात करें सोनी में, तो सोनी में आपको तीन वेरिएंट्स देखने मिल जाएंगे। प्राइसिंग आप स्क्रीन पे देख सकते हो। अब यहाँ पे अगर प्राइसिंग को एक झलक में देखें तो यहाँ पे मुझे लगता है कि सोनी की जो प्राइसिंग है काफ़ी ज़्यादा है। मतलब अगर मैं दोनों ही tv को कंपेयर करूं तो अगर यहाँ पे एक मैं 55 इंच वाली tv को पिक करूं एलजी का और दूसरी तरफ बात करें सोनी में, तो और यहाँ पे सवाल उठ जाए मेरे मन में कि भाई कौन सी tv ले, या फिर अगर आप लोग सोच रहे हो कौन सी tv लेनी चाहिए, तो यहाँ पे एक ही जवाब होगा कि फाइनल कंक्लूजन मेरी टेस्टिंग के हिसाब से मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप एलजी का UN7300 लीजिए, जहां पे आपको बहुत ही बढ़िया पिक्चर क्वालिटी मिल रही है। ओवरऑल गेमिंग गेमिंग का जो एक्सपीरियंस है बहुत ही बढ़िया होने वाला है, ऑडियो क्वालिटी भी अच्छी है, बिल्ड क्वालिटी भी बहुत ही ज़बरदस्त लगी और काफ़ी खास स्मार्ट फीचर्स के साथ आने वाली tv है। दूसरी तरफ बात करें यहाँ पे सोनी की tv में, तो सोनी की tv में जो आ, पहली बात तो ओवर प्राइस लगी मुझे, मतलब प्राइसिंग यहाँ पे जस्टिफाई नहीं कर पा रही है स्पेशली ये सीरीज में। साथ ही साथ यहाँ पे मैं पिक्चर क्वालिटी को कंपेयर करूँ तो मुझे एलजी की tv की पिक्चर क्वालिटी बेटर लगी सोनी की tv से। तो यहाँ पे एक ही चीज़ मैं कहना चाहूँगा सोनी की पिक्चर क्वालिटी में, जहाँ पे थोड़ा सा क्लैरिटी है, मतलब अगर मैं एकदम ध्यान से देखूं, लेकिन जो कॉन्ट्रास्ट रेशियो और जो कलर्स है वो मुझे एलजी की tv के बहुत ही बढ़िया लगे। तो यहाँ पे मेरा रिकमेंडेशन होगा आप एलजी की tv ही लीजिए, दोनों tv को कंपेयर करने के बाद ये मेरा फाइनल कंक्लूजन होगा। लेकिन यहाँ पे अगर आप सोनी के ब्रांड के फैन हैं तो आप डेफिनेटली इस tv को कंसिडर करिए, क्योंकि ये भी बहुत ही बढ़िया पिक है। लेकिन अगर आपका बजट स्ट्रिक्ट है, आप बजट में अगर आप बढ़ा नहीं सकते और एक बढ़िया tv लेना चाहते हो कम प्राइस में, तो ये आप tv हंड्रेड परसेंट आंख बंद करके ले सकते हो। तो ये मेरा फाइनल कंक्लूजन होगा। साथ ही साथ यहाँ पे एंड्रॉइड operating system को भी कंपेयर करूँ तो यहाँ पे आपको अच्छे ऐप्स वगैरह सोनी में देखने मिल जाएंगे जो आपको वेब ओएस में नहीं मिलेंगे। तो ये एक माइनस पॉइंट निकल के आता है एलजी की tv में तो ये सारे मतलब प्रोज एंड कॉन्स है जो मैंने आपको बता दिए और यहाँ पे आप डिसीजन ले सकते हो कि आपको कौन सी tv लेनी चाहिए। और फिर भी अगर आपके मन में कोई भी सवाल सुझाव, कोई भी राय हो तो लिखिए कमेंट सेक्शन में, हम आपके सारे सवालों का जवाब देंगे। इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए, वहाँ पे भी हम आपके सवालों के जवाब तो देना शुरू कर दीजिए। और बस आपको मिलते हैं अगले वीडियो में बहुत ही धमाकेदार कंटेंट के साथ। So till then keep smiling and keep watching Happy Guide. Bye bye.